मैं हूँ श्रीघासरा और आप देखरें जियन भारत हमने राज्य सभा से रिलेटेट अपडेट हम आपको पल पल देते आ रहे हैं और अब जो सबसे बड़ा अपडेट कल हेमसोरेन ने दे दिया है कि उमिद्वार जो है वो महुआ मांची होगी संगठन की महिला होगी ऐसा हम अभी फिलहाल आप देख सकते बैग्राउंड में कि हम कॉंग्रेस भवन में मौझूद है और कॉंग्रेस भवन में फिलहाल एक बैठक चलना है जिया बैठक होगी बैठक के बात क्या कुछ होगा अब हम आपको बताएंगे लेकिन बैठक बहुत इंपोर्टेंट है ऐस इसको देखते हुए कॉंग्रेस में भी बहुत गुस्ता का एक गर्माहट का महौल देखा जा रहा है हमने संगठन की महिला सदस है दिपिका से भी बात करनी कोशिश की जो हम आपको सुनाएंगे लेकिन सारे संगठन के जो यह लोग है वो बहुत गुस्ते में है अब यह जो राजसबा का जो उमीदवार घोसित हुआ है इसा कॉंग्रेस जेमें के गडबंदन पर क्या असर पड़ेगा यह तो आने वाला वक्त बताएगा लेकिन फिरहार इस अंगठन की जो महिला सदस है दिपिका ने खुल कर अपनी बातों को जीयन भारत के साथ रखा आईए सुनते उन्होंने क्या कुछ कहा? गडबंदन चल रही है वो आज जो सामने जो जनता की चुनी होई मा गडबंदन है उस पर हावी हो रही है चिंता का विशह है सारे घटना करम को अगर आप एक से दूसरे कड़ी को जोडएंगे तो किसी भी समझार व्यक्ति के लिए साफ है कि क्या हो रहा है एक गडबंद में हम लोग चुन करके आए हैं कॉंग्रिस लगातार यह प्रयास करती रही है कि गडबंदन को जो चलाने की जिम्मेदारी है हम लोग उसको पूरा करें एक धर्म है एक नीती के हिसाब से यह गडबंदन चलना चाहिए जो पिछले धाय साल से तो नहीं चल रहा है आगे हम कमान या जो हमारे वरिष नेता है हम लोगों की बात सुन करके आगे क्या फैसला लेते हैं वो तो उनके उपर है लेकिन आज के दिन जरूर महा गडबंदन धर्म का पालन नहीं हो रहा है मैंने किसी का नाम डाल किया किसी के खिलाफ नहीं किया है जो ट्वीट मेरे मन में उ अगर अंदेखी की है सभी के सामुहिक निर्ने की मुझे लगता है ये बहुत चिंता का विशह है कॉंग्रेस की चिंता वो ना भी करें तो जारकन की जंता को जवाब दे हैं जिस वजह से यह सरकार आई थी धर्शाचार बदादीकारियों से दूरी रखने उन्हें सजा द अफसर मिलें इसलिए सरकार बनी थी महिला अनुबंदित कर्मी हों चाहे यहां के जल जंगल जमीन को बचाने की बात है यह सरकार इसलिए बनी थी लगातार हम लोगों के बोलने के बावजूद कॉमन मिनिमम प्रोग्राम का नहीं बन पाना महाँगडवंदन में कॉडिनेशन कमीटी नहीं बनाना और कॉंग्रिस विधायकों के पे कभी केस कराना और हम लोगों के किसी बात को नहीं रखने का काम इस सरकार में चल रहा है कॉंग्रेस अपने दायतों को समझते हुए, हम विधायक भी अपने दायतों को समझते हुए, माग अडवन्दन के मर्यादा में अपनी बातों को रखते रहे हैं, लेकिन जिस तरीके से चल रहा है है सरकार, और जो भ्रष्टा जार का दाग बेवजा कॉंग्रेस के उपर अगर एक संगठन की महिला को मिला है, तो यह स्वागत योग है, उनको मैं अगरिम बधाई देना चाहती हूँ, कि एक राज्य सभा की सदस से एक महिला बनेगी, यह खुशी की बात है, लेकिन जो महा गडवन्दन धर्म की जो लक्ष्मन रेखा को छुने का काम किया गया ह इसके साथ ही आपने देखा कि दिपिका ने कहा कि साफत और पर कि हेमन सोरेंज है, वो गडवन्दन का जो फर्श है, वो फर्श अदा नहीं करें, फर्श नहीं निबारे, बलकि धोका कर रहे है, अब इतना बड़ा बात अगर संगठन के लोग कह रहें, तो कहीं न कहीं इ आजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूलें